कि रूम पंच कर लाइट अन कर अच्छे क्या रिया राची सुबह तो आई थी रात को किसी और को बेजना प्यार व्यार करेंगे यह क्या क्या रहा है मैं सुबह ही आई थी और अब दूसरी को भेज़ने के लिए इसकी नजर में मैं कोई ब्रोकर हूं क्या इसको तो मैं अभी सबख सिखाती हूं अरे मैंने सुचा रिस्पॉंस आईगा लेकिन तुम ही आगी एक इसका तुम क्या है हाइट वेट क्या बोल मैं मेरी ओरिजिनलिटी क्या है पता है तुम मेरी और निकालो समझे बता मैंpower आई और अगले बाः अगर तुमने मेरी तारीफ की ना तो जान से मादउंगी जलो लेका साक्षात सरस्तोती देवी आ रही है साथ में लक्ष्मी आती तो कितना अच्छा होता अब तक आई क्यों नहीं रेड़ एक्सक्यूज मी आप कल दिखाई नहीं दी पती की साथ पिक्चर देखने गई थी तुम यहाँ क्या कर रहे हो तुम्हारी से लेकर दिखाए तुम्हारी नकल गर पूरे युद्धु में टॉपर बन जाओं गांगा ना बक्वास मत करो हम जा क्यां अपना सर से कंपलेंट कर दोंगी हाँ आरे तुम अपनी सीट पर बैठो अपने पेपर सुनिकों युनियोर्स सिटी में टॉपर बन जाओ सब्सक्राइब है यह रूख जा रहा हूं जाओ कि अश्या है कि आख अरब बापरे, टेक्स्ट बुक को पूरे दुपटे में जरॉक्स मार दिया है मैंनत करने की बाद की थी ये महनत है तुमारी? मैं तुमारे हाट चोड़ती हूँ, अगर अगर इस पर पास नहीं होई न तो पापा बेल्ट से मारेंगे इस पर मुझे पास होना ही है, फ्लीज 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 एक्जम होने के बाद भार मिलना, एक हग करूँगा बता दू क्या मुझ ऐसे चीज़ों की आदत नहीं है यार तो इस तरह ड्रेस पर लिखना बच्पन से आदत है क्या अभी पेपर लिखो बाद मिल्ला कैदी नमबर 147 देखी ना उसके बाद वो नर्सिम्मा रेडी की नई वाली मूवी आ रही है ना सूपर हीरो एड़ टॉप वो भी सूपरेटी होगी क्या मूवी बनाई है एक्तम रियलिटी पर है वो जो पीछे बैठा है ना सार वो चीटिंग कर रहा है अरे इतनी बड़ी स्लिप लेकर आया है चल लेकर आया वहां तक तो ठीक है लिखने के बज़ा हवा में क्या देख रहा है यह आंसर है सर यह आंसर किस क्वेश्चन में लिखना है पता नहीं चल रहा है सर क्या प्रॉब्लम है तुम्हारी थैंक्स फोन उठाया वैसे लगा नहीं था कि तुम अपना नंबर मुझे दोगी दस मिनिट दो की तो हम क्लियरली बात कर लेंगे दस पजे लाइब्ररी में अरो बापरे दस मिनिट बाकी है अभी तयार होता हूं आराम से आराम से सुबा की बात कर रही हूं आप यह सारे चिट फिर से बनाने पड़ेंगे आप यह जो भी बात करनी है बोलो मैं सुनकर चली जाओंगी तुम्हारी पीट को देखके बोलू कार्तिका तुम्हें से देखती है तो मैं डिस्टब हो जाता हूं थोड़ा पलट जाओना प्लीज कि पहले मेरी लाइफ स्टाइल ऐसी नहीं थी कार्तिका रोज एक फाइट रोज एक केस मेरे पापा कहते थे मेरे नहीं रुखते थे और तुम्हें देखने के बाद सच में मेरे ये पैर जमीन पर नहीं है कारथिका तुम्हें सच में बहुत पसंद हो अगर तुम हमки तो मेरी रिजल्ट आ गया है क्लास का टॉपर है कार्थिका कार्थिका तुम नहीं तुम एम कार्थिका हो जो क्लास में फर्स्ट आई है वह एल कार्थिका है मैं हाँ तुभी बेटी खड़ी हो जा घिवर बीगेंड्स कर तुम चला गया अरे क्या आएट यार मुझत कुस समझ में लिए आ यारे अरे हां हुआ है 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 मेरे सामें यह आक्टिंग नहीं मिली थी तो दुखी मिल गई हूं तो दुखी बात क्या है तब ना मुझे पड़ाई आती थी और नहीं तुम्हें लेकिन अब तो सब चेंज हो गया है तुम तक लास्ट आपर बन गई हो तो सुचा मैं ही साइड हड जाओं मतलब परे जहां भी मिलते थे अब सब्सक्री सायलेंत नोगर मेरी कॉंसेंट्रेशन थicação के lukk एफ ऐसा क्यों धीक है किया थीक है मार ratio बोड़ रहीं उसका जवाब दो मुझे डिस्टरब क्यों करतीजिँ रहे हो ठीए है ओवे पागल हो गया है आउ安 पापा के साथ फ्रेंडली होना चाहती थी, नहीं हो पाई, मा के साथ ओपन होना चाहती थी, नहीं रह पाई, मैं खुद अपने आप में रहना चाहती थी, नहीं रह पाई, मैं दूसरों की तरह रह रही थी, पर तुमने देखा कि वो मैं नहीं हूँ, इसलिए डिस्टरब हो तुम्हारी वजह से आया अब यह सब होने के बाद तुम सालेंट होकर जा रहे हो कि अधिर नहीं हूं यह बात तुमने आइडेंटिफाइए की थी मेरे अंदर जो बदलावाय है वह तुम्हारी वजह से आया है और उसके बाद सालेंट होकर जा रहे हो तुम्हें मार्क्स के साथ बाते भी करना आगया अगर हमारे बीच के डिस्टेंस को मिटाना है तो पापा को इंप्रेस करना होगा इंपॉसिबल हाँ तुम्हारे पापा नहीं मानेंगे यह इंपॉसिबल है दिखने में तो पड़े लिखे लगते हो फिर जेल में क्यों हो बहुत बड़ी राम कानिये बाई बताऊंगा तो टाइम बरबाद होगा है अब यहां कौन सा बड़ा काम कर सकते हैं सर जो टाइम वेस्ट होगा टाइम पास के लिए ही बता दो सर वैसे तो सारे बच्चे अपना दिल खेल खूद में लगाया करते हैं पर मेरे बेटे ने आजा आजा मेरे बास आजा आजा अभी अगर इस्माइल कर दूना तो दस लड़किया घाल जाते हैं तो पेस्ट बदले बहुत बद्बू आ रहे हैं तेरे मुझ से तो पेस्ट बदले बद्बू आ रहे होगी उसे देख ले मुझ पर पंच मार रहा है तू इसके गाल पर पंच मार पापा को भी मार बेटा बार बार अजो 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 इसको भी और बार यह तो हसने लग या मेरा वेटा मामा के पास मुझ समझ रखा जब भी रोय थी मेरे पास लेकर आ मुझे देखे को और का रहा है ती 112 ते रहा हुत के लिए सुनिया जी इसने फिर से रहना शुरू कर दिया कहा है ना इसकी चिंता तुम मुझ पर छोड़ दो यह आटो वारा एंकल ना इनको मारो तो कि आपने बच्चे को समाल लो नहीं तो तुम्हारे लिए ही मुश्किल खड़ी करेगा वह रास्ता भटक गया है सर नजर रखनी चाहिए थी कितना पढ़े लिखे हो भाई तेंद फेल हूं सर डिग्री तो है नहीं तेरे पास और मुझे सलाह दे रहा है मार के भी देख लिया उसे एई बंटी को क्यों मारा तुने मुझ क्यों बना रहा है अब कोई फाइदा नहीं चल हाथ मिकल मार खाकर रोने की जगा तु एंजॉइ क्यों कर रहा है मारने में भी मज़ा और मार खाने में भी मज़ा ये क्या बात हुई सैर ये बच्पन में ऐसा है तु बड़ा हो के क्या करेगा उधर देखो तुम लोग स्टुडेंट्स हो या गुंडे हो जो बीच सड़क पर जग जगड़े में तुम लोग नज़र आये ना तो पीडी एक्ट के तहत अंदर कर दूंगा समझ में आया इन दोनों ग्रूप के लड़कों के नंबर और अड्रेस सेपरेट नोट करके इन लोगों को छोड़ दो चलो जा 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 चलो सब लोग यहां के साइन करो अगर यह बात तुमारे गारजियन को पता चले तुने कितनी तकलीफ होगी उनको पता है सर मारने के लिए उन्हों नहीं तो मुझे बच्पन से एंकरीच किया है इसी वक्त अपने पापा को फोन करके पुलिस टेशन आने के लिए करो इसकी तो आदात हो गई है सर इसे अंदर डल दीजे अक्कल आ जाईगी पापा सुनो कॉंस्टेबल सर इस लड़के को छोड़ दो और इसके बाप को शाम तक अंदर रखो सर आ बेठे की गल्ति की सजा बाप को मिले ये किस कानून में लिखा है बताओ दिया क्यों सर बस एक बार बिल्कुल भी नहीं लाइफ में जब कभी भी ये जगड़ा करेगा मैं हार बार तुम्हें ही अरेस्ट करूँगा तो ये है मामला सर आपका टाइम खराब था इसलिए आप इंस्पेक्टर की नजर में आ गए वो तो पहले से ही हीला हुआ है अगर हो सके तो अपना मुहला बदल लो अगर मेरी बात मानों तो आपको ये शहर ही बदल देना चाहिए अगर आप ये सोच रहें के टेंथ फिल की सलाह क्यों मानूं तो सेम प्लेस रेगुरर मिलेंगे फिर आगे की कहानी भी सुन लूंगा क्या हुआ कोई बुरा सपना देखा क्या हाँ जी मेरे बेटे के दुश्मनों ने आपको जौन से मार दिया है ऐसा सपना देखा मुझे भी इसी बात का डर था कि एक नहीं दिन वो लोग मुझे जरूर मारेंगे पर ये तो बताओ मुझे उन्होंने मारा क्यों सिर्फ सपन आया उन्होंने वजह नहीं बताई झाल ये सही है ये उठो उठो अरे एक सीन दिखाता हूं उठो ओहो आधी रात को कौन सा सीन दिखाएंगे तो देखो तो अब मैं समझाता हूं कि हम लोग क्या करें हम अपने बेटे को गुंदों के पास में भेज देंगी और उनके बीच में रहकर वो लड़ाई आप पागल हो गए है क्या हम लोग उसके साथ है तो इतना उचल रहा है वो हम नहीं रहेंगे तो पता नहीं क्या करेगा पागल तुम हो गई हो अरे हम है इसली तो वो इतना उचलता रहता है ना जब वहां पर रहेगा और जगड़ा हुआ तो जगड़ा सट्ल करने के लिए मैं नहीं रहूँगा, चोट लगी तो मधम लगाने के लिए उसकी मा यानि तुम नहीं होगी मा रोते हुए बच्चे को अगर रूसे, रोते हुए बच्चे के सामने बिठा दिया जाए तो बच्चा चुप हो जाता है ऐसा कौन सा गाम है जी? तिरूपुरम आंधरा और तमिल लाडो के बॉर्डर पर है जब आंधरा और तमिल लाडो अलग हुआ तो तिरूपुरम के बीच में से वो रास्ता निकला गाओं के एक तरफ तमिल लोग रहते हैं और दूसरी तरफ तेलकु लोग रहते हैं इस गाओं के लोग उस गाओं में नहीं जा सकते और उस गाओं के लोग इस गाओं में नहीं आ सकते एक दूसरे को मारते काटते अतनी जिंदगी गुजार रहे हैं इस गाओं के बीच लकीर इसलिए खींची गई ताकि तुम लोग एक दूसरे की जान ना लो लेकिन तुम तो एक दूसरे को मारने पर तयार और केशब तुमने उसका पांग क्यों काटा और क्या करते सरपंजी हर बात पर जगणा करने के लिए तयार रहते हैं लकीर किसलिए हीची गई कि लोग इधर ना आ सकें और इधर के लोग उदर ना जा सकें आपकी जबान रखना चाहते हम लोग इन लोगों के आद्मी हमारे एरिया में आ कर हमारे आदमी को कटना चाहते तो हम क्या करें उत्लit यह मुत्तु पंचाइत में किस तरह बात करनी पता नहीं क्या जायदा जागीर होने से को इंसान बढ़ानी होता गांव अच्छा होना चाहिए दिल अच्छा होना चाहिए एक टांग चली गई तो तुम ऐसी हरकते करोगे? कितने लोगों की जाने चली गई उसका क्या? तुम दोनों को मैं आखरी चेतावनी दे रहा हूँ इसे चेतावनी समझो या फिर कुछ और आज के बाद कोई भी शक्स इस तरफ से उस तरफ और उस तरफ से इस तरफ आया तो बिलकुल अच्छा नहीं होगा ये आखरी चेतावनी है इसके बाद पंचाइद कारवाई कर सकती है एए जी उसके घरवालों को दे दो जी सर्पनजी कुट्टे के पास दुम होती है पर दिमाग नहीं होता चल रहे ये क्या भाई हमारे आदमी की टांग काटके हमारी बेज़ती कर दी और हम लोग खड़े खड़े तमाशा देखते रहे टांग के बदले हमें भी टांग काटनी पड़ेगी टांग के बदले में टांग काटने का समाना गया अब टांग के बदले में सीधा सर इतना सब कुछ होने के बाद हमारे साथ कौन आएगा अब कोई न कोई तो इस दुनिया में होगा ही जो मेरा ये काम करेगा तिरोपुरम वहाँ पर एक इंजीनिरिंग कॉलेज है वहाँ पर दोनों लोग पढ़ सकते हैं बस कॉलेज के अंदर नियम यह है कि जगडा नहीं होना चाहिए इसलिए जमीदार ने वहाँ पर एक नियम बनाया हुआ है वहाँ पर वह अंदर भी रहेगा और जैसा तुम चा कंपनी वालोंने मेरा ट्रांसफर तिरूपरम कर दिया और अभी पोस्टिंग के लिए सिर्फ दो महीने है और तुम्हारा से मिस्टर में शुरू हो जाएगा इसलिए मैंने तेरा एड्मिशन वहीं इंजीनिरिंग कॉलेज में करवा दिया है तु जाकर वहाँ पर सेटल हो मैं कहीं पर भी जी सकता हूं अरे बेटा तुम फिक्र मत करो मैं बात कर रहा हो ना तु ऐसे बात कर रहा है कहीं तरी बस ही ना छूट जाए मुझे यह डर है कि ताटा कि मा का ख्याल रखना ठेक है जल्ती फागों यहां से कर इसका मूद ना चेंज हो जाए कि महाँ ना चेंग है कि वें आउय आगे में अब कि तो तो अच्छे आउड़्या दिरुपुरा मतरों परेटरों तरों परेटा अच्छा बहया यह खेती यह पहाडियां यह अग्रिया ऐसा लगता है आप मुझे दूसरे राज़ी में लेकर आये हो अदरा रहे बाप्ने मुझे बॉड़र पिला के खड़ा कर दिया सर आपको इधर जाना है उधर गया तो वहीं कि रह जाओगे पापा मैं पहुंच गया हूँ काओ जाते ही तेरी आवाज में कितना फर्क आगया है उतरते ही फोन कर लिया तुने आवाज तो बदलेगी ना पापा पॉलिशन से भरे शहर से निकाल कर अचानक साफ सुत्रे वाता उरण में भेजोगे तो चेंज़ेस तो होंगे इना इत्ता कॉमन सेंस नहीं है हैद्राबाद यहां पर आंधरा की बॉर्डर खत्म होती है पापा मां के हाथ का खाना खा खा कर मैं बोर हो चुका था यहां पर इटली सामबर बहुत फेमस है वो खाकर आपको फोन करता हूं चल अरहां एक सेलफी अब आप स्माइल कर आप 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 ले लो बेटा सो रुपे में सौर रुपे में ले लो सौर रुपे में कौन खरीदेगा यार कोई भागली खरीदेगा यह क्या है बीच रास्ते में बांध कर रखा है यह देखो यह होटल है ठीक है खाते वे बात कर लेते हैं आज़ा भाई टूपलेट सामबर इडली मेरे होटल में कदम रखते ही इतने सारे ग्राहक आ गए दो प्लेट सामबर इडली ज़रा चल्दी यहां अरे बेवकोफ नीबु कोई इतनी बड़ी तलवार से काटता है छोटे चाकू से काटते है रुख जरा पूरा खराब होगे ना पागल कहींगा है हिंदी समझ में नहीं आती गया कितनी बार बोलना पड़ेगा सामबर इडली दे जल्दी तुम सबको मेरे बार में पता नहीं है अभी बताता है तुम लोग आदमी हो कि जानवर हो यार ऐसे कैसे हो सकते हो तुम लोग अरे जगडों में इंट्रेस्ट मैं भी तो रखता हूं लेकिन ऐसे सामबार इडली के लिए जगडा करना अच्छी बात नहीं है यार अच्छा मेरा बैग लिलू मैं अरे दादा कम से कम आप तो इनने समझा ही सकते हैं ना बार सिह कम आप जडने आप में आप तो तो रहर कि 乾दा कैसे पानी पीलो लो पीलो अरे कोई बकरी को गाड़ी से उड़ा दिया ऐसी पूरी फैमिली पीछे पड़ गई थी मेरे वो क्या है कि दो दिन पहले उसका अदमी धर आया था उसकी टांग काट डाली उसी घुस्से में टांग काट डाली पागल हो क्या पागल नहीं दुश्मनी टेल्गुवाले उदर नहीं आसकते तंम इलवाली डार नहीं सकते इता है यहां का प的是 नहीं जाता यहां तो फिर भाई पुलीस यहां कहां से आएगी लगता है बहुत ज्यादा इंट्रेस्टिंग है अच्छा तो असल में यह जगड़ा क्या था तुम पढ़ने के लिए आयो ना तो पढ़ाई करो ना फाल तुम्हें इस लफटे में पढ़ने की कोई जरूत नहीं है ठीक है पर हमारे कॉलेज के अंदर जगड़ा कोई चांसी नहीं है प्रिंसपल परमात्मा अदमी है एक दम स्क्रिक् कि तमिल वाले हों या तेलगुवाले वो सब कॉलेज के बार एक बार कैमपस ने कदम रख दियाना तो सब एक समान उनके रूल के हिसाब से चलना पड़ता है जिसे भी कॉलेज में पढ़ाई करनी है उनके होस्टल में सबको मिलके ही रहना पड़ता है बहुत बढ़ाया वाई रेखा इन दोनों करते हैं इनकी बातों से लगता है रजनीकान से यह कुछ ज्यादा इंस्पायर है रेखा वन वीक के लिए नहीं इन लोगों को वन मंथ के लिए सस्पेंट करो अगर ऐसा को हैदराबाद में होता न तो डंडे से मारता उसे इसलिए वो तुम्हारे जैसे लड़कों के लिए रादबर दरोड़ा कोल के सोता है मतलब हमारी में यहता है भाइए बात बताओ तुम कोलेज में पढ़ाय करने के लिए आये हो यह जहां के मार्क बिट करने के लिए आये हो अरे बताओ ना भाई लगता है माने का नहीं नल्ला सीनू के देख रेक में एक बार महीने में फाइट होती है नल्ला सीनू यह कॉन है वो कॉलेज के केंटिंग ऑनर है वो कॉलेज के पी बिल्ली की तरह है एई अभी तुम लों के बारी अज महिने के पहला दिन है ना आज फाइट होगी अधिक पता था हुआ हाँ भाई कॉलेज में जादा दिन तुम टिकने माले नहीं लगते हो यह लो मेरा काड जरूद बड़े तो मुझे याद करना हुआ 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 यह क्या रे बलकेश अरे इटली खाया उनका सांबर नहीं खा सकते हम लोग उनका कपड़ा दोना पड़ता है अब लोगों को तो यह से मार खाएगा तो कैसे चलेगा जा मार उनको अब कर रहा है इसे अड़ी कहीं का ये काम इसे नहीं होने वाला है इस महीने भी तेल्गो वालों का इस तरूठा रहेगा है यह लूंगी रख ले अपने पास कि अगले पार किसी धंके बंदे को भीचना अरे यह को पूरा ललों निक्ला आप प्या चाहिए को गया कोल्डेंग गेमें पार्टीशिपट करना है पांट्व रुपय लगेंगे यह लगता है यह तमिल वाला है जमके तुराई कर यह दिखने में तो अच्छा लग रहा है अंदर जा ऐसी पिछ पर पहली बार है भाईया मारूंगा की नहीं पता नहीं हां लेकिन चार मुख्या खाकर वपर चला जाओंगा आचाओ नहीं है भाईया जाओंगा यह लूख्या कि वद्ष यह लेको बारी यहा जाओंग प्री यह तुराग्ज दोलाग्भ्ट को यह उल्खर तुराब्धश्स अजया बारी वह वारी उझने में नहीं चलाओंग्श्ट हम्रोंग्श्द्ग्श्ट अज्श्श्वार ही इतु वो मारेगा तो एंजोई करूगी या मैं मारोगा तो एंजोई करूगी कोई भी मारेगा तो एंजोई करती है अधर कोई मार रहा है इसलिए तो इदर आ गया मैं अरे उनके लोगों को मार रहा है अबे क्या बख रहा है तो सारे सवाल यही पुछेगा तो वो चला जाएगा चला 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 है है अब मार अरे बर्यू पर वह कॉछल है अब कोई न है इसे क्या अपना पोजीशन वाजे को मार रहा है बतला अब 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 अपना ही है को यह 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 सेने प्रियर कियां नच प्राइ। भर खए भर आप पौल प्राहिं प्राइं टुण जुब झाल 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 एंग को ने तुए पूछ रहा हूं कौन है तुए नियू जॉइनिंग है अच्छा ये बात है तो फिर तुम यहां क्यों हो प्रिंस्पल के कविन में होना चाहिए अच्छा राव कि लोग गाउं से शहर जाते हैं और तुम शहर से यहां पढ़ने आयो मेरा भी यही मज़ा आएगा सर पढ़ने में तो पहले तुम होस्टल जॉइन कर लो जरा इस लड़के पर अब्जर्वेशन रखना इसका में लग गई हूं सर ब्रो यह यह अपना होस्टल यहां पढ़ने वादे सभी बड़े-बड़े आदमी बन गए ऐसा प्रिंस्पल साब कहना है लेक यह नीचे रहेगा और आप उपर रहोगे और हमसे टकराने माला सीधा उपर जाएगा उस लड़के के बारे में पता चल गया है वह कॉलेज में नया जॉइन हुआ है गलती से वह बगल में चला गया था मगर होश्यारी से बचकर निकल गया यह बात हमें पता चली है भाई ठीक है तुम लोग जाओ ठीक है खेती किसके करें उन लोगों ने क्या किया चने की खेती की हम किसी से भी कम नहीं रहेंगे हम भी चने की खेती करेंगे एतने लोगों को उसने भगाया इसका मतलब उस पर अच्छी तरह नज़र रखना पड़ेगा गुटी इवनिंग सर, गुटी इवनिंग, इवल स्टड़ी सर, गुट बॉए इसलिए जो भी करते हैं एदर उदर ही करते हैं एक मेना बड़ेगा पता नहीं मेरे बाप ने मुझे कहां फसा दिया अरे यह कहां कहां है पूछला ब्रो तुमारा फैबरिट हीरो काँ है रजनी कान ब्रो रोबोट दस बार देखी है मैंने अब उसका फैबरिट हीरो तो रजनी कान था है तेरी तो अब भी तुझे डाउट हो रहे क्या अरे गुरू यह हिंदी बहुत अच्छे से बोल लेता है यह तेलको है यह तामिल है पूछो पूछो ना ब्रो आप तो हिंदी इतम फटा-फट बोलते हो बाई मुझे फोर ल तुम आणधरा क्या हो ना अरे क्या नाटा के तुम्हार आणधरा का नहीं हूं तो यहां नहीं रह सकता ग्या अरे तु रूक यार इतने दिनों से उनके साथ फाइटिंग में हारकर सर जुकाकर जी रहते हैं हम लोग वो गालियां देते रहते थे और हम लोग चुप- आदादवा खेल शुरू हो गया इससे देख यह तो सही है ना ब्रो में अभी आता हूँ है कॉलेज के अंदर पहली बार कॉलर उठाकर जीने का मौका मिला है त्यल्गो तैमिल में फर्क मत समझना लड़की होनी चाहिए अट्टा अधर जूनियर और उधर सीनियर से है रोजी तु मेरे साथ फ्रेंड्शिप करें क्या कॉलेज में इतनी सारी लड़किया है फिर तुझे मुझसे क्यों फ्रेंड्शिप करनें वो सब तेरे से खुब शूरत है मुझे क्यों चुनेंगी इडियाट कहीं का प्रिंसपल तो नह सुजी हम लोग शादी कर लें क्या तु थर्ड यर में है और फोर्थ यर में तो नेक्स यह कर लेते हैं मैं भी नेक्स यह फूर्थ में आ जाओंगा किस ते चिपका दिया तालिया बजा रही थी अच्छा गलती से मेरा चैरा बीच में आगया हाँ थे इस इस जाया परसंट परसंट बताओ ना बैकलोग कितना है थ्री तुम्हारा चैरा ही जूट बोल रहा है मगर उंगलियां सही बता रही है कौन सी क्लास में हो 3rd year CSC ओहोoten कितना पढ़ा गया पता स्टिम्हार कौन सी है यह यह पता है कौन से पाटा है यह फ्लोर पर यह पता है तो पता क्या है बस दधिक को हाई बोलना आता है चलो क्लास में जाओ यह हैं यह हाँ क्या हुआ तुम लोग तो ऐसे खड़े हो गए जैसे बिखारी रजगुला देखकर फॉरन खड़ा हो जाता है बैट जाओ इंजिनीरिंग कॉलेज के अनेजुकेटिड फैलोज लास्ट सेमेस्टर की टॉपर है कार्तिका गिवारा फिगेंज फैरो फैरो क्या बात है बेटी इतने कॉंफिरेंटली खड़ी हो गई तुम चार्ज सब्जक्ट में फैल हो गई हो और दो सब्जक्ट में जस्ट पास हुई हो और तो ब्लैक लिस्ट में तुमारा नाम सबसे उप़र है अव डेर यू सराभी ने तो कहा कार्तिका मैंने एम कार्तिका को तुम एल कार्तिका हो बैठ जाओ एम कार्तिका कि वारे बिग हैंड अरे सरा सुनो मैंने तो हाथ से बता दिया लेकिन तुम्हारा रिजर्ट बताऊंगा तो मेरे हाथ पर कम पढ़ेंगे अरे बाप्रे इंग्लिश कमाल यार कितना विट अब देती हो तुम तो ट्रांसपोर्ट से आयों क्या नई सर बस में आया हूं वर्स जोक है ये वरी वर्स जोक पूरी क्लास सालेंट है और तुम जोर-जोर से हसते जा रहे हो तेरी परसेंटेज कितनी बनी थी सर नंटी आसव किया बेकार के जोक पर बार-बार हसता जा रहा है वह बन राधा थे जरी संप्र एटा मुझ तेरी काभी शक हो रहा है मैं तुसे सवाल सब पूच dent ठीक है सर क्या मतलब है उसकी फुल फॉर्म बताऊ कंप्यूटर क्या गलत बोल दिया एजूकेशन हाँ वेचारा नाया आया है ना इन लोगों के साथ कैसे मिल जूल कर रहेगा मैं तो यही सोच के परिशान हो रहा हूं ग्रेट सिंक्रोनाइजेशन तुम लोग दूद और पानी की तरह मिल कर रहो उसी में तुम्हें खुशी मिलती है न तौहीं करो सर हमारी क्लास नहीं लोगे द सब्सक्राइब को कैसे पढ़ा सकता हूं अभी कौन बनेगा करोणपती खेल रहा होता तो फट अपड़ फट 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 जवाब देता मैंने मेडि बेटी के स्कूल का सवाल पूछा तू इसका भी जवाब ने सकता तुम्हारा लेवल कितना नीचे जा चुका है ना लाएको तुम सब तो हम फ्रीली बात कर सकते हैं ना चैनल है और हम दुनों में बहुत सरी बातें सिमिलर है तुम्हें जगडा पसंद है तुम्हें पढ़ाही में इंटरेस्ट नहीं मुझे इंटरेस्ट नहीं है अफ्कोर्स थोड़ा ठीक-ठाक मैं हूँ चला आगा इसलिए कहते हैं सही इंस झाल झाल इस बार चोट शरीर पर नहीं दिल पर लगी है मा क्या हुआ बेटा यहां पर एक लड़की को देखा मा तेरी तरहीं महालक्षमी देवी का रूप है लेकिन अंदर से वह पूरी फुलन देवी है मा उस लड़की की खूबसूरती उसका घमन भगमा ने उसे कॉक्टेल बनाया सुनते हो हमारे बेटे को कोई लड़की पसंद आगी है आधते बिलकुल बुरी है लेकिन तारीफ करने की कोशिच कर रहा है वह पूरी तरह करने के लिए हमारे डाकू को वालमिकी में तबदील करने का यही तरीका है है लड़की को बोल दिया तुमने कैसे बोलु समझ भी लव स्टोरी किताब पढ़ो और एक अच्छी से फिलिंग पेपर पर लिख डालो उस लेटर को पढ़ने के बाद लड़की को लगना चाहिए कि अगर यह लड़का मेरे जिन्दगी में नहीं तो जिन्दगी बेकार है दिल पर तीर मार दिया पापा ऐसे वाले शब्दों क देखते हैं तो अंग्रीज हो गया है क्या अरे कुरू जड़ा देखो तो वो तिल्गू किताब पढ़ रहा है मैं मैं पढ़ रहा हूं तो मैं वाला हो गया क्या इसकी हाला देख कैसी हो गए हर बात पर शक करता है पीने का अलागी मज़ा है उसने देख तेल्गू में लिखा है इसे तेल्गू नहीं आती है इसलिए लिख करके काट रहा है वह पक्का वह तमिल वाला ही है चेर्स चेर्स सुना है शहर की लड़कियां सर्फ यहां तक कपड़े पहनती है हां यार यहां की लड़किया भी अपडेट का हुई है हम लोग यहां तक कपड़े पहने ना तो भी लड़के देखेंगे अरे कार्टिका तिरे लिए लेटर है कितने लोग लिखेंगे लेटर कॉलिज में क्या मैं अंकेली हूँ इसको भी लिख सकते हैं इसको भी तो लिख सकते हैं इस बार किस ने लिखा है कोई हरी है सोचा था मुझे तो लगाए था कि इसके पास से लेटर जरूर आएगा पर दो दिन लेट हो गया चल पर हाई तुम बहुत क्यूट हो बहुत स्मार्ट हो बहुत इंटेलिजेंट हो बहुत डेरिंग बास ऐसा तुम मुझे कहोगी रहने देते हैं यह रहने नहीं पड़ते तुम लोगों को मैं कितना टॉचर करूंगी हां जाने देना बहुत इंट्रेस्टिंग लग रहा है तुम कंटिन्यू कर तुम बहुत खुबसूरत हो तुम समझदार हो तुम्हीं देखकर दस लड़के गिर जाएंगे अगर किसी मार्षष को भी होता है अखे अगर अच्छी आथी तो उसे स्वाट लिए मैंने तुम्हें सेलेक्ट किया है तुम्हारे जवाब का वेट करूँगा कि तुमभी मुझसे प्यार करती हो तुम्हारा राक्षिस, तुम्हारा आशिक, तुम्हारा राक्षिस, तुम्हारा आशिक, तुम्हारा आशिक, तुम्हारा आशिक, तुम्हारा आशिक, इससे तो सबग सिखाना ही होगा ए रुपना वो लोग भूखे शेर की तरह सौ लोग है और हम नाजुक सिर्फ पांच लड़किया है क्यों से पंगा ले रही है तू चलना या से चलना ए चलती आओ ए यहां सीची टीवी कैमरा लगा है सीची टीवी होने से कुछ नहीं होता प्रिंसिपल के कमरे में फ्यूज होना चाहिए यह कब निकाला यह बताना जरूरी नहीं है चलो कितने दिनों के बात हुई है लोग किसमत से धन दौलत लेकर आते हैं और यह क्या अंडर वै लेकर आया है हुआ है यह क्या है इसलिए इनके माबाप ने यह यहां भेज दिया है जिससे छिपाना चाहिए था उसे मूब पर डाल कर सो रहा है यह बवकूफ यह उसका रूम नमर क्या है वाट जीरो एट चल रूम पंच कर लाइट अनकर कर अच्छे क्या रहे राची सुबह तो आई थी रात को किसी और को बेजना प्यार व्यार करेंगे यह क्या कह रहा है मैं सुबह ही आए थी और अब दूसरी को पेज़ने के लिए किया रहा है इसकी नजर में मैं कोई ब्रोकर हूं क्या इसको तो मैं अभी सबक सिखाती हूं अरे मैंने सुचा रिस्पॉंस आईका लेकिन तुम ही आगी एक इसका तूब क्या है हाइट वेट क्या बोला तुम क्या समझ रखार मेरे बारेमें अंब मैं स्पेक्स पहनती हूं, मेरा रंग गदय जैसा है, मैं खुब सूरत नहीं हूं, मेरी हर चीज्जे तुम्हें प्रॉब्लम है, तुम जानते क्या हो मेरे बारे में हा? मेरी ओरिजिनालिटी क्या है चली गई अगले बाहर अगर तुमने मेरी तारीफ की ना तो जान से मार दूंगी चलो रेखा साक्षात सरसोती देवी आ रही है साथ में लक्षमी आती तो कितना अच्छा होता अब तक आई क्यों नहीं रेड़ा असर एक्स्कूज मी आप कल दिखाई नहीं दी पती की साथ पिक्चर देखने गई थी तुम लहां क्या कर रहे हो तुम्हारी नकल कर गे पूरे युनियो सिटी में टॉपर बन जाओंगा ना बक्वास मत करो हां जाके अपनी सीट पर बैठो अपने पेपर लिखो युनियो सिटी में टॉपर बन अरब बापरे टेक्स्बुक को पूरे दुपटे में जरॉक्स मारती है मैनत करने की बाद की थी न यह महनत है तुमारी प्लीस प्लीज प्लीजवीं फ्लीज मैं तुमारे हाट चोड़ती हूं अगर इस अचे पास नहीं हूई ना तो पापा-अ बैट sentence आठो ए इस पर मुझे पास होना ही है जार एक्जाम होने के भाहर मिलना एक हग करूँगा मेरी चपल से कर देना बता तूं क्या स्कुल्वों इसे चीजोंके आदत नहीं है तो इस तरह ड्रेस पर लिखना बच्पन से आदत है क्या अभी पेपर लिखो बाद में मिलना कैदी नमबर 147 देखी ना उसके बाद वो नर्सिम्मा रेड़ी की नई वाली मूवी आ रही है न सूपर हीरो एड़ टॉप वो भी सूपरेटी होगी क्या मूवी बनाई है एक्तम रियलिटी पर है वो जो पीछे बैठा है ना सार वो चीतिंग कर रहा है अरे इतनी बड़ी स्लिप लेकर आया है चल लेकर आया वहां तक तो ठीक है लिखने के बज़ा हवा में क्या देख रहा है यह आंसर है सर यह आंसर किस क्वेश्चन में लिखना है पता नहीं चल रहा है सर क्या प्रॉब्लम है तुम्हारी थैंक्स फोन उठाया वैसे लगा नहीं था कि तुम अपना नंबर मुझे दोगी दस मिनिट दो की तो हम क्लियरली बात कर लेंगे दस पजे लाइब्ररी में अरो बापरे दस मिनिट बाकी है अभी तयार होता हूं आराम से आराम से सुबा की बात कर रही हूं आप यह सारे चिट फिर से बनाने पड़ेंगे अपना आराम से आराम से बात कर दोगी तो है आराम से बात कर दोगी तो है करें बोलो मैं सुनकर चली जाओंगी कि तुम्हारी पीट को देखके बोलू कि बोलो कि कार्तिका वह तुम्हें से देखती हो तो मैं डिस्टर्ब हो जाता हूं थोड़ा पलट जाओना प्लीज पहले मेरी लाइफस्टाइल ऐसी नहीं थी करतिका रोज एक फाइट रोज एक केस मेरे पापा कहते थे मेरे पैर जमीन पर नहीं रुखते थे और तुम्हें देखने के बाद सच में मेरे ये पैर जमीन पर नहीं ये करतिका तुम्हें सच में बहुत पसंद हो अगर तुम छलाइघ। पर्स पर्सों छो एक्ग्जम दिया था उसका रिजल्ट आगया है क्लास का टॉपर है कारतीका कारतीका तुम नहीं तुम है एम कारतिका हो घ厘ल कार्तीका है एक अघल हु?, मैं तु भी हम अंग्छ मुझे तो यार मुझे तो कुछ समझ मिली आ रहा है कमानों कि मेरे सामने ही ये आक्टिंग नहीं मिली थी तो दुखी मिल गई हूं तो दुखी बात क्या है तब ना मुझे पड़ा ही आती थी और नहीं तुम्हें लेकिन आप तो सब चेंज हो गया है तुमतर क्लास्ट आपर बन गई ह तो सुचा मैं ही साइड हट जाओं मतलब पहले जहां भी मिलते थे वहां मुझे डिस्टर्ब करते रहते थे अब सदनली साइलेंट होकर मेरी कॉंसेंट्रेशन बिगार के डिस्टर्ब कर रहे हो ऐसा क्यूं ठीक है क्या ठीक है मैं जब बोल रही है उसका जवाब दो एई पापा के साथ फ्रेंडली होना चाहती थी नहीं हो पाई मा के साथ ओपन होना चाहती थी नहीं रह पाई मैं खुद अपने आप में रहना चाहती थी नहीं रह पाई मैं दूसरों की तरह रह रही थी, पर तुमने देखा कि वो मैं नहीं हूँ, इसलिए डिस्टरब हो गई थी, तुमने आइडेंटिफाइ किया कि असल में मैं क्या हूँ, मेरे अंदर जो मदलाव आया, वो तुम्हारी वज़ा से आया, अब ये सब होने के बाद, तुम सालें सालेंट होकर जा रहे हो, क्या कहा, जरा फिर से कहना, मैं मैं नहीं हूँ, ये बात तुमने आइडेंटिफाइ की थी, मेरे अंदर जो बदलाव आया, वो तुम्हारी वज़ा से आया है, और उसके बाद, सालेंट होकर जा रहे हो, तुम्हें मांक्स के साथ, बाते भी करना आगे है, अगर हमारे बीच के डिस्टेंस को मिटाना है, तो पापा को इंप्रेस करना होगा, इंपॉसिबल, तुम्हारे पापा नहीं मानेंगे, ये इंपॉसिबल है, भाई एक इंफॉर्मेशन चाहिए, मुझे एक इस्टाल्मेंट भरना है, पेटिये में, क्या, गारत कि जो है, वो बेटी है, केशव उंकार की, वो तिल्गु वालों में सबसे बड़े हैं, भाई डरा रहे हो या पिर डर रहे हो, बहुत ज़रा समल के बोल रहा हो, पागल कहीं का, भाईया, मुझे भूल तो नहीं के, उसकी बेटी के प्यार में पड़ गया, भाईया, काट दे दिया, तो सुचा एडिया भी दे दो गया, लेकिन उस केशव वलू को कैसे इंप्रेस करूं, वो तेरे बारे में सारी इंफोर्मेशन निकाल रहा है, वो किसलिए, अरे तुने जो कमाल किया न, उसके आदमियों को मार करके, इसलिए वो तेरी बहादुरी से बहुत पर अगर तुम दोनों में दुश्मनी है, तो का एक दूसरे को मारोगे, पर जिससे दुश्मनी नहीं उस पर हमला क्यों किया, क्या बात कर रहे हैं सर बंजी, कब किसके उपर हमला किया, भाई, उस दिन जो बच गया था, वो यही है, सर मैं हैदराबाद से यहाँ पढ़ने के लिए आया हूँ, जैसे मैं बस से उतरा, तो वो आपका आदमिया ना, वो मुझे बोला कि यहाँ पर ब्रेकफास्ट बहुत अच्छा मिलता है, और इडली सामबर का ओडर दे दिया, लेकिन बाद में मैंने देखा कि वो कितनी ताकत है, तेखिये सर पंजी, कोई कुछ भी बोल दे तो उसके लिए पंचायत एकना बहुत गलत बात है, यहाँ आने से पहले हमने इसकी शकल तक नहीं देखी थी, और पंचायत का काम सिर्फ बातों से नहीं चलता, सबूत चाहिए, अब यह सफेद दढ़ी तेरी तुम लोगों ने इसको देखे बिना इसके साथ फोटो किछ वाली है, यह फोटो क्या है रहे, सेल्फी बोला था भाई, इसलिए मैंने, तुझे सेल्फी लिए थी, हाँ, वो किला जीज़ा है कि सारा है, जायो, कोई भी नहीं आया आया तो क्या उसके साथ तुम ऐसा बरत सुन लो, तुमारे जगे कोई और लीडर होगा, माफ किजिए स्रपंची, एए, चलो रहे, चलो, फर्स्ट टाइम, बिना कुछ भी खाए हमारा पेट भर गया, एक बार जड़ा हमारे घर आओ, खाने बार, दावत करेंगे, जम करेंगे, हालो, मिस्स कार्थिका, मिस्स बनने के लिए तैयार रहो, हां, तुम्हारे पापा मुझे पर फुल इंप्रेस हो गया है, बोले फ्री होते ही खाने पर आजाना, ऐसा क्या, कर हमारे घर पर फंक्शन है, तम कल ही आजाओ, क्या बाद है, ब्रो, कहां जा रहा है, बिर्यानी खाएगा, कहां पर बिर्यानी खाने के लिए तेरे ससूर के घर पर क्यों, देखेगा तो जान से मांड आज़े आपे, डर मत, मेरे ससूर जी मुझे पर फॉल इंप्रेस होगे है, और उन्होंने खुद मुझे खाने पर ब है, अच्छा मेरे ससूर जी का घर पता है, घर तो कमाल का बनाया है, घर पे तो बराबर लेकर आया है तू, डर वाली तो कोई बात नहीं है न, अबे तो मुझ पर शक कर रहा है, अबे बयोकूफ, क्या दिरी दिरे काम कर रहा है, अभी एंकल से शिकायत करता हूं तेरी, क् साइकल चुराने बोले तो बाइक चुरा लेगा, लेकि मैं तो बुलेट लेकर आया हूं, अजा, इतना क्या खा रही है, वजन कम कर अपना, नहीं तो भाट जाएगी, क्या कर रही है, पूरे घर में पानी कर दिया, क्या है ये सब, तो बच्चों के साथ बच्ची बन गई ये पकड जाकर वहां बान दे, मा, जा, बहुत मज़ाया यार, अब ऑड़ क्या देख रहे हैं वहां बीटें थाड़ी है चला चला जाओ कर दो कर दो कि अ कर दो यहां पर हो क्या रही है अंकल के घर पर अंकल नहीं रहेंगे तो और खुन रहेंगा यह तो तमील लोग है ना हम लोग भी तमील यह ना किसने बोला मैं तमील वाला हूं मैं तो तेलगू हूं तुने ही तुने ही तुने हमारे साइट से फाइट की थी मुझे फाइट करना इंट्रेस्टिंग लगता है मैं किसी के साथ भी फाइट कर सकता हूं अब यह बात उनको पता चल गए तो काटके फेक देंगे हमें अब क्या कर रहा है मैंने एम कार्थिका को बोला तुम एल कार्थिका हो बैग जाओ के शोंकार की बेटी वो तेलगू वालों में सबसे बड़े हैं पर उसकी बेटी का नाम भी कार्थिका है फंस गया यार एसकेप पर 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 बाई वो आगया पर पीदा जी के जनम दिन पर वो बकरे की नहीं इंसान की बली मांग रहे हैं इसका तो सर काट दूंगा काट डालो पर तो अँछ नँछ हेलो हाँ बिटा कैसे हो कहा हो लाइफ में फॉर्स टाइम पपा घर की याद आ रही है उसे घर की याद आ रही है बहुत बदल गया है अब तो कि सारे बच्चों और और दों को अंदर लेके जाओ लुको बेटा हमारा दुश्मन होने के बाब जू दिये यहां पर क्यों आया है यह जानना बहुत ज़रूरी है अग्सें यहां पर मैं लेकर आया हूं हूं क्यों इसने हमारे गार में करतम रखते ही मुझे ताने दिये थे अग में घी डालने आके इतना क्या खा रही है वजन कम कर अपना नहीं तो यह नहीं वो नहीं दोनों को खत्म कर दो ओपर आया तो करण लगेगा पानी में डालूं क्या अब गदों दिखाई नहीं देता तुम लोगों को तीचे अरजा परना जटका लगेगा अरो पापर एमोशनल में इनको यह भी नहीं पता चला कि करण चला गया है अब क्या करूं तुम लोग अपने हथियार नीचे डाल दो हम लोग चले जाएंगे फेकदो रे अथियार जल्दी पैको अ हेगे दादा की है कि दादा तो नहीं है न तो घ्रतुकर सोच्いき जान हिए और हमारी जान ठीरीघ्ट ही जर्दış किणή बाइक की चावी दे यह ले तो गाड़ी स्टार्ट कर यह अब कहां डालना है डालते रहे मैं तो चला अब बोलो ब्वाइस वाट टू डू एंड वाट नॉट नॉट तू डू डू डाल दू इधर डालो जैसे ही टीवी चालो किया बिजली चली गई करेंट मा तूने क्यू दोका दिया है अब तो फिर से आगया है अब तो फिर से आगया है अब भागू मैं मर जाओंगा वो लोग मुझे मा डालेंगे मैं अपने दादा की चके से पूरी कुरूंगा उनके सपन सपने रह जाएंगे अब तेरी वज़े से मुझे जिसको इंप्रेस करना था उसी से पंगा ले लिया मैंने कार्थी का बोले तो कौन से कार्थी का पूछना तेलगुवाला समझ के उस तेलगुवाले की सारी डीटेल्स आपको दे दी थी भाई तुझे पैदे से पता था कि यह पता है कैसे जैब मैंने कौन सा पूछा तो हैतरा बात बोला तरीकी यह चोड़कर मैंने सब कुछ पूछ डाला और मेरा वह दोस्त गोपाल बोलता रह आपया क्या तुझी होड़ाइगा wanna अ बसा हाँ वह क्या है कि मantic कि माफ और मैंने पर देक्राट नहीं माने यह हमारा ही बंद है तुम लोगने कैसे पता लगाया वो क्या है ना कि विकेंड में भी डारू पी रहा है इसलिए यहां क्यों आये हो तुम मैंने देखा यह दिलगुवाले से बात कर रहा था कोपचे में लेके इसको अच्छे अगर शांत तो छांत मेरे सामने बात करें तो चलेगा मगर तेरे सामने बात किया तो इसकी जिंदा मत कर हम इसे देख लेंगे चल बेचारा सूसूस ने नहीं तूने किया है वो मेरे गाँ आया पकड नहीं पाए मेरे करीब आया समझ नहीं पाए मेरे घर आया कुछ नहीं कर पाए फिर तुम लोगों को पालने का क्या फाइदा अपने गुस्ते को शांत करो आज के बाद वो जो भी करेगा मुझे पता चल जाएगा क्या कल करेंट गया तो पता नहीं चल पाया वो जो करेगा वो पता चलेगा पंचायत रखेंगे तो इज़त चली जाएगी और अगर ऐसे ही छोड़ दिया तो मन को शांती नहीं मिलेगी आज से पहले कभी ऐसा नहीं हुआ था कुछ तो करना पड़ेगा जाओ तुम लोग कॉलेज का लड़का बोल रहा है तेरी बेटी को नहीं पता है क्या हमारे गाओं में जो कदम रखने के लिए ड़ते हैं वो घर पर आ गया इतनी हिमत किस ने दी उसे अचीब से कपड़े बालों को कलर और इंग्लीश में बातें करती है वहापरे क्या ये हमारे घर की बहु बीटियों की लक्षण है और पढ़ाई में कौन सी अच्छी है हमारा मुर्गा जितने अंडे नहीं देता उससे ज्यादा तो तेरी बेटी लेकर आती है घर में अगर इंजिनियर बन भी गई तो उससे क्या होगा मुथू किसी के साथ अगर इंग्लीश पिच्छर देखने चली गई तो देखने वाले तेरे मूँपर थू थू करेंगे हाँ कार्थिगा कार्थिगा पापा जो लड़का कल आया था वो तुम्हारे कॉलिज में पढ़ता है जी पापा क्यों आया था इस पुद्धी नहीं फसाया है बंदर गईंगी जवाब दो आप मुझे शक करें हैं पापा अब हमारे घर में तो लागों लोग आएंगे ना अब वो भी आ गया इसमें मैं क्या कर सकती हूं औरे पापरी इसने तो फिर से ड्रामा शुरू कर दिया अगर ऐसे ठाना तो मैं कॉलिज नहीं जाओंगी ठीक है कॉलेज छोड़के घर बैठो अब और को मुझे नहीं पढ़ना है आप ही नहीं का पढ़ो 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 जबदस्ती मुझे होस्टर में डाल दिया ठीक है माना कि आपका गाउं में नाम बढ़ा है लेकिन मैं सिसली के आप गर्स से बोल सको कि मेरी बेटी इंज है वह फोन नहीं करेंगे आहां वहां देख प्रिंस्पल साहब मैं वीरा मुथ्फु बोल रहा हूं मेरी बेटी की पढ़ाए कैसी चल रही है स्पीकर पर डाल शीज वेरी बैड स्टुडेंट मैंने क्या कहा था अगर किसी ने ऐसा बोला तो उसे एक घंटे उठक-बैठक करना पड़ेगा शीज ब्रिलियंट स्टुडेंट इस बार की एक्जाम में शीज ए टॉपर यह है मेरी बेटी कल से तु कॉलेज जा बेटा ठीक है कर में गुसाय तो भी नहीं रोक सकता और खुश हो तब भी नहीं रोक सकता किसमत मेरी है हुए चल जाए है यार आजकल बिलकुल मज़ा नहीं आ रहा पढ़ाई में तो मनी नहीं लग रहा मेरा सच किया रहा हूं मैं फ्रेंट्शिप तो तुम्हारी है 7 आते हो 7 जाते हो एक पावर से दोस्ती कर ली दोनों जो है एक साथ रहते थे एक दिन पावर चला गया तो पता चला कि यह तो सिर्फ साप है अब साप के अंदर बेल कहीं का फोन लगाता हूं जौब नहीं देती मैसेज का रिप्लाइब भी नहीं क्या हुआ है बोलो ना जवाब दो जब तक बात नहीं करोगी हाथ नहीं चुड़ोंगा हमारा मेल नहीं हो सकता तुम तमीलों यह मुझे बताया अगर जात्मत का टेंशन था तो पहली पुछना चाहि करती थी वक आप नहीं होगा भूल जाओ मुझे ओहो मैं तेलगु वाला हूं यह जानकर चाहत कम हो गई है तुम नहीं जानते ही इतना सा नहीं है एक तेलगु घर आ गया था तो तुमने देखाना क्या हो गया था अब अगर हम दोनों को मिलना है तो पहले हमें दोनों गा कर दोने तेलगु वाले को रूम में क्यों रखा है मैं ही तुछ जगाने के लिए किया क्यों मेरी जिद्नगी के साथ खेल रहा है तुमाई सुक नहीं है संतोश नहीं है कम से कम सोने तो ठीक से लाइफ को नींद लेकर खराब नहीं करना चाहिए मरने के बाद तो वैसे हमे अच्छा यह बता यह दो गाउं को मिलानी के लिए करना पड़ेगा वीर और केशो जबता केक नहीं होंगे ना गाउं एक नहीं होगा मेरे ससुर्जी बहुत मूर्ख है बात नहीं सुनेंगे और कैसे मिला सकते हैं कि बिरियानी खाएगा है कहा पर कि बिरियानी के नाम पर हमेशा हदाल करने के लिए सोचता है इन्हें पता चलिया कि मैं तब ही नहीं तो काट डालेंगे अरे इसलिए तो यह टी-शट पैना है तुझे कि बेटा तुम्हारे आने से घर में रोश्णी आ गई आजाओ यह कौन है मेरा फ्रेंड एंकल भाई मुझे तो यह उस पार्टी का लगता है कि टी-शट नहीं देख रहें किसकी तस्वीर छपी है आँखे चली जाएंगे शक करने से आजाओ आजाओ अच्छा खाना बिल्कुल गरम है शर्माना मत पेड़ भर के खाना बेटी कार्तिका अरे बेटा तेरा क्लासमेट आया है आना केशव अंकल अगर आप बुरा नाम आने तो एक बात पूछू आपने अपनी बेटी का नाम कार्तिका ही क्यों रखा उस वीरा मुथ्थू ने अपनी बेटी का नाम कार्तिका रखा इसलिए क्या सिर्फ उसी की बेटी सोभाग्यवती है मेरी नहीं सिर्फ ये नाम वहीं रख सकता है अगर इसलिए रखा दिखा दिया कि क। कार्थिका नाम मैं भी रख सकता हूँ, खा ना खाओ, अब इस घर में एक बेटे की जो कमी है, जो मेरे दुश्मनों को मार भगाए, मैं ऐसा दामाद तुम में देख रहा हूँ, क्या तुम मेरी कार्थिका से शादी करोगा, सर मैं विरामुत्तु की बेटी से प्यार करता मैं यहाँ तुझे अपना दामाद बनाना चाहता हूँ, और तो दुश्मन की बेटी से प्यार करने की बात कर रहा है आपके बेटी से सादी कर punya चानल का मिलेगा आपकी बेटी को पती और आपको दामाद मिलेगा बस अवही अगर मैं उसकी बेटी से सादी करूँगा करेगा तो अगर करूँगा तो उस घर का दामाद बनूँगा मतलब वो क्या तेरे पाउं दोएगा यानि वो हमारे सामने सिर जुकाएगा यह हुई न बात इसे प्लाइन कहते हैं यह बता वो लड़की तुससे प्यार करती है क्या जान दे देगी सर हमारी शादी के लिए आपकी हिल्प चाहिए बेटे अब तु इस विशे को छोड़ दे तेरी शादी पूरे गाउं वालों को पता चलेगी वीरा मुथ्थू तेरे अलावा किसी को दामाद नहीं बना जगए जगए जगए। कोई बताएगा क्या हुआ कोई काटने वाला नहीं था औरतों का सहारा लेके घर में कदम रखा यह क्या हो रहा है सर मैंने क्या बोला था वीरा मुथ्थू तेरे अलावा किसी को दामाद नहीं बना पाएगा तेरी शादी मैं धूम धाम से करूँगा इतना सब कुछ होने के बाद उस लड़की से शादी कोन करेगा उसके सामने कोई आप्शन ही नहीं होगा तो यह उसका दामाद है यह फिक्स हो चुका है लेकिन सर यह सब करना तो गलत है अभी जो मैं कर रहा हूं वह सब तुम्हारी भलाई के लिए अब यहां पर सिर्फ यह देखना है कि सर्पंजी क्या बोलते हैं इन्हें फैसला सुन विज़त गंगा की तरह पवित्र होती है अगर उस लड़की की हाय लग गए तो सत्यानाश हो जाएगा जल्दी मुथू से माफी मांग सर्पंजी क्या हुआ मेरे खिलाफ बात करेगा तू तुझे जिस चाइदाद पे घमन है न उसे खरीद कर मैं तुझे इस गाउं से निकाला दे सकता हूं या तो माफी मांग या ये गाउं छोड़ कर जा मुझे माफ कर दो मुथू देख बेटा तू गाउं में बाहर से आया है गाउं में लपड़ा क्यों कर रहा है कॉलेज में डिग्री लेने आया है न तो वही कामकार जान पर मत खेट आज के बाद गाउं के किसी मसले में टांगड़ाई तो पंचाइद बीच में नहीं आएगी सुन रहे मुथू अगर बेज़्जती हुई तो शम्शान बना दूंगा एक हपते के अंदर अपनी बेटी की शादी तैकर कि उसकी शादी करवाऊंगा अगर कोई भी बीच में आने की कोशिश करेगा तो पंचायत नहीं पंच नामा होगा एए चलो रहे चलती हूं टेक एर बाई बाई गुल्स बाई रीजिनल फेलिंग्स पर अधारी थे ये कॉलेज और तुमने इसका मीनिंग ही बदल दिया इस गाउं के जगणों का सर मेरे कॉलेज पर ना पढ़ने पाए मैंने हमेशा यही चाहा है और ऐसे में मेरे कॉलेज के स्टुडेंट की वज़े से इस गाउं में जगणा हुआ जो लोग मेरे कॉलेज की तरफ आंक उठाकर देखते नहीं थे वो मेरी तरफ उंगली उठाकर अपनी बेटी को ले कर गए आपको जो दुनिया नजर आती है वो नहीं है सर आप जैसा सूच रहे हो वैसा यहां पर कुछ करेक्ट नहीं है हर कोई यहां पर बस नाटक कर रहा है सीसी कैमरे के सामने अलग और आपके सामने अलग कॉलेज में फ्रेंड्स हैं इसका मतलब यह नहीं है कि सब लोग मिल चुके हैं रीजनल फिलिंग्स उनके खून में हैं इसलिए तमिल वाले समझ कर तेलगु वाले नफरत करने लगे है और जैसे उनको पता चला कि मैं तो तमिल वाले नफरत करते हैं कि गाओं में जगड़ा करने की ज़रूरत नहीं है सर यहीं पर एक दूसरे की जान के दुश्मन है कमीनों ने हमारे साथ दोखा किया छोड़ेंगे नहीं उने चलो तेलगुवाले के लिए तेरा क्या ओपिनियन है बहुत अच्छे लोग हैं पीट पीछे वार किया तोने हां कौन सी पीट की बात कर रहे हो भाई क्या आपस में लड़ाई कर रहे हो तुम्हें पीटने के लिए आज हम लोग आए हैं चलो रहे हां तो आजा रुक क्यों गए मारो न यहां तो कैमरा भी नहीं लगा है ओहो मैं समझ गया तुम लोग यहां इसलिए मार पीट करते हो कि मुझे पता न चलने पाए मेरे सामने बहुत डिसिप्लिंड नजर आते हो तुम लोग कॉलेज की फीस नहीं भर सकते स्कॉलोशिप देता हूँ मैं एक्जाम फीस नहीं भर सकते तो एक्स्क्यूज देता हूँ मैं खाने के पैसे नहीं होते तो अपनी सेलरी से कैंटीन का बिल भरता हूँ मैं और इसलिए तुम लोग म मैं तुम्हारे साथ लड़ने के लिए तैयार हूं राज्य भले अलग है लेकिन देश तो एक है यह बॉर्डर को लेकर जगड़े क्यों कर रहे हूं भूल जाते हो कि हम सभी भारतवासी मैं नेक्स्ट जेनरेशन तयार कर रहा हूं और इस जेनरेशन में मैं स्टेट की फिलिंग को जड़ से खत्म करना चाहता हूं लेकिन तुम लोगों ने मेरे विश्वास को तोड़ दिया तुम लोगों को ना सुधार पाना मेरी अपनी गलती है इसलिए मैं इस कॉलेज से अपने आपको रस्चिकेट कर रहा हूं कि गोड़ बाई सब्सक्राइब को नहीं बोलना चाहिए सर मुझे बोलना चाहिए दरसल पैसों के लिए मैं बहुत नीचे गिर गया था इनकी भीश दूरी नहीं पैदा करना चाहता था सर मैंने जो गलती की है उसके लिए आप कॉलेज छोड़कर चले जाएंगे तो कॉल सर हमारा यकीन कीजिए अब हम आपस में नहीं लड़ेंगे अपसे हम दोस्त की तरह रहेंगे सर कि आम सॉरी भाई बले अंजाने में तुमसे गलती हुई लेकिन अच्छा ही हुआ यही बदलाव मैं पूरे गाउं में चाहता हूं और इस कोशिश में जब भी तुम्हें मेरी जरूरत पड़े तो तुम मेरे पास आ सकते हो सर वीरा मुथ्थु जी का गर यह अच्छा पापा आफ्टर ड्राइवर जहां हम बोलेंगे वहां वो गाड़ी रोकेगा उसके बोलेंगे समने ही उतरेंगे शो सम एडिट्यूड अरे बेटा जाने दिला अड़ी देरी हो रही है ममी पेटा बिल्कुल सही कह रहा है अक्र कार को चलाते रहो जब बेटा बोलेगा तभी रोकना काड़ी यही पर रोको पापा यह वीरा मुथ्थु का घर है ना एक बार देखा था बेटा क्या याददाश था देरी यह सब आपकी देन है मम्मी काफी तो बड़ी अच्छी बनाई है भाई साब मेरे बेटे का नाइ करते हैं क्या अब यह क्या खेती की बाते लगा रखिए लड़की को दिखाई है ना जल्दी पान के खुश बूलो पज्जे को छोड़ लड़की आए देख यह लड़की तो एकदम मोम की गुड़िया है कुछ भी मत बोला करो मेरे सामने आपकी नहीं मेरी फिलिंग्स इंपोर्टेंट है इनके साथ टू मिनेट्स प्राइवेट बात करना चाहता हूं विदाउट य यह सब काउमन बात है ना हम सब लोग इनी छोड़कर बाहर चलते हैं ना हेलो पूरे गाउं में पूस्टर का क्या लफड़ा है क्या आपने किसी से लफ़ किया है आप मुझसे क्या सकती है यू के ट्रस्ट मी एक दोस्त समझ कर बोल दीजी प्लीज हां मैं लड़के से डीपली प्यार करते हूं तुम सशादी तो कर लोंगी पर दल में वही अब क्या बोलू मैं नौ जस्ट लव जस्ट्रू लव हैट्स ओफ इफ डोंट मैंड क्या मैं उसे बात कर सकता हूं प्लीज ओके डायल कीजिये ना हलो हलो कौन हलो ब्रो जस्ट मिनट हां जो बात आपने मुझसे कही एक बार फिर से दोराएंगी प्लीज तुम से शादी हो गई तो भी दिल में वही रहेगा कार्थिका थेंक यू सो मच ब्रो मैं सोच रहा था कि लाइफ में रिवेंज लेना खत्म हो चुका है लेकिन तुम्हारी वज़े से फिर से चांस मिल गया रिवेंज मतलब मैंने एक लड़की से डीपली प्यार किया था ठीक शादी के टाइम उसका लवर उसे शादी के मंडप से उठ पर क्यों देख हाथ की पांचे उंगलिया बराबर नहीं होती है यह मामला भी ऐसा ही है एक रो ब्रदर एक हफ्ते के अंदर मैं इस लड़की से शादी करूंगा शादी रोकने के लिए जो तू कर सकता है वो तू कर ले प्यार में धोखा मिलने में जो फीलिंग मुझे हो और यह वही फिलिंग तुझे भी होनी चाहिए तेरी केरेक्टर को जाननी के लिए दोस्त का पता लगाना होगा और तेरी कैपेसिटी जाननी के लिए तुरे दुष्मन का यह एक तमिल फिल्म का डायलाग है जो तुझे मैं आज हिंदी में सुना रहा हूं पोरे दिल से आ भाई साब डारेक्ट शादी कर लेते हैं लाव यू डैड़ी एक हफते में शादी कैसे है और शादी भी एक मेंटल के साथ आप सिर्फ हाँ बोलो उसे उठा कर ले आते हैं यह तो बेवकुफ है क्या प्यार करने वारी लड़की कोई उठा के लाता है क्या मेरे भाई तु तो केशो को पसंद है ना फिर प्रॉब्लम क्या है भाई तो गाउं में नहीं था एक सप्ता नहीं था सैसुराल गया था कली तो आया हूं अबेट तु तु तमीर वाला है ना क्या बात कर रहा है यार मैं बच्पन से मेगा स्टार का फैन हो उनकी स्टाइल में मैं डैंस भी करता हूं मुझे तो वही लड़की चाहिए लड़की तभी मिल सकती है जब यह दोनों गाउं एक हो जाएंगे और एक करने के लिए जगड़े के बारे में कहानिया सुनाते रहते हैं अगर एड्रेस चाहिए तो भाईस आपसे पूछो अरे बड़े मियां आपके गाउं की कहानी जाने के लिए कॉलेज से लड़के आये बहुत खुशी की बात है एक समाने में हम लोग बिल्कुल भाई की तरह रहते थे एक दूसरे को काटते फिर रहे असल में ये गाओं अलग हुआ क्यों ये बात सन 1973 की है जब मद्रास और तेलगू को अलग-अलग राज्य बनाया जा रहा था तिरूपुरम गाओं के लोगों को ये सुचित किया जाता है कि मद्रास से आंद्रा अलग हो रहा है इसलिए राज्य सरहत का निर्वान हुआ है इस प्रकार जो सरहत है वो तिरूपुरम के बीच में से निकलेगी आप सब लोग आकर अपनी सिगनेचर कर दीजिए फिर इस गाओं को दो हिस्सों में अलग-अलग बांट दिया जाएगा ऐसा केंदर सरकार का ओडर है यह कैसी बाते कर रहे हैं तुम अगर यह बात हमारे जमीदार को पता चली तो जानते होना क्या होगा इस गाओं के जमी बढठी बंडू की जै पू बठी बंडू की ज जै रामातुरकेशों की जए रामातुरकेशों की जए बाई-बाई की तरह मिल जुल कर रहने वालों को अलग करने वाला तू कौन है सहाब ये केंदर सरकार का आदेश है यहां की हम सरकार है हमारा राज्य है हम हमेशा साथ रहेंगे और साथ मरेंगे तू ने क्या सोचा तू हमें अलग कर देगा तेरी सबादितो हम लोग बनाएंगे हमारे बीच में लकीर कोई नहीं खीश सकता हां सही कहा हम लोग साथ जिए सोचा था कि हम ऐसे ही मिल जूल कर रहेंगे लेकिन इस तरह सिख नीचर करके हम लोग फिर अलग हो गए यह क्या पहले तो मिल जूल कर रहेंगे बोला और अगले दिन ही साइन करके सीधे सीधे अलग हो गए अच्छे इस बीच क्या हुआ था कि क्या हुआ इनको लगता है सर्दी हो गई है कंबल की जरूत नहीं है दादा जी को दौरे पड़े हैं कि अरे अराम से हैं कौन बोल रहा है हां परम बलो अरे तुम किसे फोन पर बात कर लें से मैं अधर अंधर लें चौड़ उन्हें होश आ गया है अच्छा आ अच्छा आ अच्छा आ जड़ाजी उस दिन उस दिन बोलकर आ बहोश गये हैं क्या वो ता उस दिन उस दिन भी मुझे फीट्स आया था और मैं गिर गया था उसके बाद क्या हुआ मुझे कुछ पता नहीं अरे तो इनको उसी समय निकल देना चाहिए था ना अबे चल चलिए आसे असल मैं गाओं के जगड़ी की वज़े पता लगा नहीं होगी आप लोग यहां पर कैसे हैं तुम्हारे पापा को फोन आया था हलो मैं आपकी बहु का होने वाला पती बोल रहा हूं रॉंग नंबर ब्लडी फूल हेलो कभी दस भिखारी को एक साथ खाना खिलाया तुमने जो फोन फट से कट कर रहे हो प्री है क्या तुम्हारी प्रॉब्लम क्या है यार प्रॉब्लम मेरी नहीं आपके बेटे की है वो इससे प्यार करता है मैं उससे शादी करने वाला हूं यह जानकर उसे बहुत बैड फील हो रहा है कल से सैड फील भी होगा और परसो मैड फील होगा तुम डैड हो इसलिए उससे समहाल लो उसने आपको फोन क्यूं किया था अब यह हमें क्या पता तुम्हारा फोन स्विच्ट ओफ आ रहा था तुमने फिर से क्या आफ़ाद खड़ी कर दी यह जानने के लिए हम आ गए एक मिनिट हाँ इसलिए पापा को फोन क्यूं किया था सिंपल दोस्त तुने मेरा फोन कट किया बेरे दिल को बुरा लगा इस इलिटर डैड को फोन किया मेरे पापा का नमबर तुझे कहा से मिला और तेरा पापा कहीं का राश्ट पती है क्या फागलो जैसी बात करता है रिवेंज के दवर मुझे छोड़ कर गई है मेरे लिए एक एक दिर काटना बहुत मुश्किल हो गया है नोट बंदी में प्लैक मनी पकड़े जाने पर जितना दुख होता है न उतना है दुख तुझे भी होना चाहिए टाइम नहीं है को ब्रदर शादी के कार्ड और दे चुका हूं मै कुछ तो फाइट करो को ब्रदर इस गिदिंग टू यू लेजी देखते हैं किसमें कितना है दम काउंड ओन बिगिन सांबर या दंबरियानी शंकर या राजा मॉली हुआ क्या था सुन बेटा हमेना ये गाउं चाहिए और ना ही वो लड़की हमारे साथ चलना बेटा ये बात आपको कहनी चाहिए खुशी से रहने वाले लड़के को यहां भेज़ दिया अगर कुछ हो जाता तो मा क्या मैं कभी भी किसी लड़की के पीछे भागा क्या कभी किसी से बात की लेकिन उसे देखने के बाद मेरा मन सीधे उस पर आ गया अक्सर मैं जगड़ा जगड़ा करता था लेकिन अब मैं जगड़ों से बहुत दूर रहना चाहता हूं मा तो सुचिए मुझे लड़की तब यह माना था क्या अब इसे प्यार करने से मना करेंगे तब मान पाएगा मेरी बात तो सुनिए इसे कुछ भी नहीं होगा कि जाओ बेटा तुम अपना काम करो हम उस लड़की को हैदराबाद लेकर जाएंगे थैंक्स पिता जी यह अची है ना सही का यह अरे सुन तुन्हें कुछ खाया या नहीं खाया कुछ दिर पहले ही के रहा खाया था थे खाखाके मोटी हुई जा रही है डूप कड़ कहीं की हरो जितने लोग मरते हैं पता नहीं यह बुढ़िया कब मरेगी ठरकी कहीं की किया हुआ तो रोग यह बात क्या है बता दो एक बार उसे मिलना चाहती हूं यार बाहर नहीं जाने दे रहे हैं कैसे मिलेगी अंकल अंकल नमस्ते नमस्ते बाई साथ कैसे हैं मेरा डालॉग मत मारें अंकल काड़ प्रिंट्स हो गये हैं सेंटिमेंट की मताबिक सेकेंड काड़ आपको देने आया हूं पर सेकेंड काड़ क्यों अकड़ बकड़ तो जल्दी लगा कर दे दो ना सम्धी अब एक अब हल्दी कहां से लगाऊ मैं मिल गई हल्दी एक मिनिट पूरे चेहरे पर हल्दी जूला यहां पर बांती है आप शादी में जरूर आईएगा सीरियसली क्या लोग है बेटा टी या कॉफी आपकी बेटी मतलब यह कहना अचारा है कि आपकी बेटी और मेरा बेटा जॉइंटली कार्ट डिस्रिबूट करेंगे क्यों है ना सूपर माइड़ डैडी अकडबकड सी बचना तो यह बुला उसको मेरे सर में दर्द है मैं कहीं नहीं जाओंगी मां तुम्हें बोल रहा हूं जा के उसे तयार करो वैसे आप लोग कहा जा रहे हैं अकडबकड मतलब तुम इनकी बेटी को लेके जा रहे हैं तो बताना तो जरूरी है ना अच्छा उसके कॉलेज में कॉलेज में नहीं भेजोगे वो सर में दर्द है ना ओ बर्गत के साइस की सहली भी है कथा कहीं कब अब फ्रेम में आ गई हो तो साथ ही चलो आओ जो सलह देनी थी वो देदी है ना यहीं की इसके साथ शाड़ी कैसे करोगी एक बार तो सोच लो लाइफ में कॉंप्रोमाइ क्यासी सला देने के लिए तुम जैसी बैस्ट बनी होती है मैंने कोई सला नहीं दे से पता है तुखाने के अलावा और कोई सला दे ही नहीं सकती मुझे पता चल गया है कि लड़की बहुत खूपसरत है ना जी बगल में एक बफैलो भी तो है है यहलो ब्रो तेरी लवर मेर इस बास से मुझे बहुत खुशी हो रही है इसलिए फर्सट कार्ड देने मं तुझे यहीं आया घ। तु ऐसा प् Laz to काम करेगा इसलिए good पटेगा हलो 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 यह फायर प्रूफ यह लेगा भी नहीं फेकेंगे तो गिर जाएगा ना गुच्सा गुच्सा खुद को मार ब्रो खुद को मार ब्रो ऐसे एमोशनल एक्सप्रेशन जाता हूं तेरे चेहरे पर मैं कुछ करेगा तम मजा आएगा ना लेकिन ऐसे डाइम पर तु क्या करेगा यहां पर डायलोग होना चाहिए कि यह लड़की मेरी बहु बने की समझ गया ना बेटा तुझे मेरे सर की कसम है फिल्मों में सारी मा यही ड लड़की मेरे बेटे के साथ ही जाएगी इतना विश्वास हो तो इंसान कुछ भी कर सकता है पक्का भरोस है कोई डाउड तो नहीं है कोई शक है आपको विश्वास है ना इस पानी को इस बॉटल में डाल कर दिखाए इसलिए मेरे सामने यह फाल्तू डालोग मत मारा करो किसी अनबढ़ गवार के सामने मारना मेरे सामने नहीं क्यों इस बत्तमीज के मूँ लग रहे हैं आप भी लिप लॉक कर लेते हैं गुद टाइमिंग है तेरा बैड टाइम आ गया आंटी कि साथ चलोगी मेरे तुम्हारे पगेर में नहीं जीज़कती और अपने पापा को छोड़कर भी नहीं जा सकती अरे पापरे कले यह मिल रहा और शादी मेरी होगी इस लड़की से तो इसको बहुत बुरा लगेगा कितना मज़ा आईगा है ना अंकल मौके पर चौका मारूंगा मैं तो गलती से इंसानों में पैदा हो गया है रहे लव यू अंकल हरी मुझे बस तुम चाहिए सर एक घंटे के लिए आपकी कार चाहिए है हम रिखा किस दे दो अरे मैंने किस देने के लिए कहा था किस नहीं ओ सॉरी सर देख रहा हूं जब से आया है तुम बहुत बदल गई ओ नो डाउट अरे उत्रो उत्रो जल्दी उत्रो पता नहीं क्या करना पड़ेगा बबुराव सर ये बुड़े लोग यहां क्यों आए हैं सर देखने से नहीं लगता कि आए हैं या उठा के लाए गए हैं क्या कह रहे हो चड़िये चचा जी आजकल पूढी और तो को भी उठा कर लेजाए चला उठाव अरे उठाव अरे उठाव साथ पूबा ले चला बाया मोकी चक्कर में का मिरमत पड़ना बेड़ा तू भी अपने गाउं से गाया अरे बंदर कहीं के मैं पापड को देखने आई थी कि कहीं का उवे न ले जाए और तू वहां से मुझे उठाकर ले करा गया अगर ये बात मेरे बेटे को पता चल गई न तो वह तुम सब लोगों का गला काट कर रगतेगा हां दादा जी नाना जी मुझे माफ करना कोई दूसरा रास्ता नहीं था मेरे पास एक जमाने में जब सब लोग एक साथ रहते थे आज इतने अलग की हो गए बताईए ये पूछने वाला तू कौन होता है उठा के लाया है तो कुछ भी पूछेगा हम बताएंगे क्या एक बार जहां थूख दिया ना उसकी बात जुबान पे नहीं ला सकता इससे पहले की कुछ हो हम लोगों को शराफत से जाने दो ये क्या बोल रहे हो वो क्या कह रहे हैं और तुम क्या कह रहे हो मूछें सिर्फ तुमारे पास ही है हमारे पास नहीं तुझे तो वह वहीं काट देता अपनी बेहन की शकल देखकर छोड़ दिया तुम चुपर हो ज्यादा बगवास मत करो, हमने जो भी किया है सोच समझ कर किया है हमसे अपनी तुलना मत करो अरे ओ स्वामी, साथ में हमने जन नहीं लिया तो क्या साथ में हम पले बढ़े तो हैंना मेरे भाई इतने साल हो गए हमें अलग हुए एक साड़ी भी भेजी तुमने उसे कभी और याद है जब वो फेट से थी एक हल्दी की गाट भी नहीं भेजी तुमने और तुम्हें अपने बहन और जीजा याद हैं जब वो मर रही थी बेचारी तो भाईया भाईया कहकर आखरी वक्त में तुम्हाराई नाम ले रही थी कहां से आया यह पता नहीं दो गाउं को मिलाना चाहता है जो पता है बता दो लेकिन यहां भी लड़ाई कर रहा हूं कि दिखो बेटा मैं बताता हूं सब कुछ है यह जो बात है वह सब 58 की है दादाजी उतना टाइम नहीं है हम साथ मिलकर रहेंगे साथ ही उपर जाएंगे समझ गया ना साथ जिएंगे, साथ मरेंगे, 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 साथ म दोनों गए थे गले में हाट ढाल कर पर बाहर आये तो दोनों खूल को लगता है तिल को वालों के विश्वास मत करना गाट डालो सबको सुनो सुनो तुम लोग कवीन के साथ मत रहना काट डालो सबको अब तक जो लोग भाईयों की तरह रहते आ रहे थे वो अब दुश्मन बन गए थे दोनों के बीच में एक धिवार खड़ी हो गई थी दरार पड़ गया उन रिष्टों में तब भी एक दुसरी कुमारा अभी मार रहे हैं उस रूम में हुआ क्या था दादा जी उस दिन उन दुनों के बीच उस रूम में क्या हुआ था कोई भी नहीं है जो इस बात को बता सकता हो चलो रहे अरे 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 इन लोगों को छोड़ कर तुम कहां जा रहे है आप भी इनको छोड़ दो रेखा किस किस मांगा तो किस दे रही हो हालो करतिका गाओं के जगड़ी की वज़े ही पता नहीं चल पा रही है और तुम्हारे घरवालों को समझाने का वक्त नहीं है तुम चली आओ मेरे पास हारी तुम्ही म Major मैं नहीं आ रही है मैं तुम्हारे साथ चली गई तो सब跟大家 पापा को ताने मारें sono मेरी फैमिली तो जीते जी मर ही जाएगी ऐसा कुछ नहीं होगा तुम सिर्फ हाँ बोलो मैं अभी आकर तुम्हें ले जाओंगा तुम्हें जो बोल रहो यह समझ में नहीं आ रहा है मैं अपनी फैमिली को छोड़कर नहीं जा सकती कि अरे बेटा इस गाओं के बारे में बेटा यहीं बेटा मेरा बेटा रो क्यों रहा है चलो बेटा मारो पापा को मारो हसो तो बेटा उसी नहीं आ रही है पापा कि ए तुझे मैंने आज तक कभी हारते हुए नहीं देखा है बेटा आज भी तुने हारेगा इस गाओं के जगड़े के बारे में जानने के लिए मैंने रिवेन्यू रिकॉर्ड की चान मिन की ये देख ये इंफॉर्मेशन मिलिए मुझे सन 1978 में दोनों जमिंदारों की जमीन का एक बड़ा हिस्सा एक ही आदमी के नाम से ट्रांसफर हुआ देखना प्रॉको पुको! ऐय, ऐय, ते रच मैं नमस्टें नमस्ते से मैं विश्टेमें लड़का है ना सरपंजी के घर में घुछ गया है और हम सब बहुत मारा है वो लड़का घुछ्ते में के सरपंजी को मारना देँ है और वह कुलेज वह लाग्यरा है न हो सपन जबुछे में रूम में चला गया है पता contains क्या करेगा है कि अभी ना टाइम है ना पेशन्स है मैं जो पूछना है उसका सही सही जवाब देना गलत जवाब देगा तेरा सर फोड़ दूगा और वो भी अभी के अभी यहां के जमीदारों के आधी जायदा तेरे नाम पे क्यों है हां बोल जो गले में हाथ डालकर अंद बतातों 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 बतातोंатेल सर थांतों दूरा मयासर भत्रान पाश्यंती भाग भावेथ कंड्या को लेकर आए हे है हो smallpenous Trainingana Puriya supplierrer reminds वन पुछा विख्याना से ठींस है है गया को मंगता सूत्रमें आए मंगलन थापरान करंतरा भी यह सब कैसे हुआ बताता है या तेरा सर फोड़ दू मैं बताता हूं बताता हूं मैं उस दिन आओ दोस्त आजाओ आज बहुत ही खुशी का दिन है यह मेरी तरफ से तुम्हें जो भी चीजें पसंद हैं वो सब यहां पर मौजूद है तायना अरे मेरे दोस्त दिल हो तो तेरे जैसा मेरे दिल के अंदर जो रूप पसा था उस दायना को लेके तु बिटें से आया डायना तेरी नहीं डायना मेरी है दोस्त वाट यू टोकिंग वो मेरी गल्फ्रेंड है अंग्रीस लोग बटवारा करके चले गए लेकिन इसे मुझे देखे गए यह कैसी बाते कर रहा है तुम्हें यह पांच साल से छे मैने मेरे पास रहती है और छे मैने लंडन में अरे पागल वो जो लंडन बोल रही है न वो पहाड़ी उपर मेरा बंगला है अरे पागल हो वो मेरी है और मेरी रहे की तुम यहां क्या कर रहे हो देखो गोरी को मुद्धू को कितने प्यार से मुद्धू बुला रही है यहां नहीं होता है अगर यह गलत है तो तुम लोग यहां क्या कर रहे हो यहां क्या कर रहे हो अरे बापने यह बात करने का टाइम नहीं है यह मेरी है टाइना ज़ता है यहां ज़ता है यह यह है यह टाइना मेरी यह ए डायना मतला आउरत के लिए एक दूसरे को मारा आरे आउरतों के लिए कितने ये दोए है उसमें से ये भी एक है ये बात आपको कैसे पता चली वहां एक फ्रेम में पहले एक बच्चा था वह बच्चा मैं ही हूँ लेकिन वो तो एक अंग्रेज है ना अरे गाओं की धूपी ऐसी है तुझे क्या पता मैच हो गया बस अच्छा तुम जमीदार कैसे बन गए अरे उनके पास बहुत सारी जाइदा थी ना तो मेरी मम्मी ने एक से 500 ले ले दूसरे से 500 ले लिए और मेरे नाम कर दी टोटल जमीन हो गई एक हजार एकर और वह एक हजार एकर पाके में जमीदार बन गया पहले बता देते तो गाओं का जगड़ा खतम हो जाता मेरी मम्मी ऐसी थी मैं कैसे बता सकता हुआ है प्रोफाइल निकालो प्रोफाइल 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 कि तुम्हारे दादाओंने पर्सनल जगड़े को तेलगो और तमिल जगड़े में बदल दिया अगर यह गांवालों को पता चला तो पूरा गांव एक तरफ और तुम दोनों का परिवार एक तरफ हो जाएगा अब कोई आप्शन नहीं है तुम दोनों एक हो जाओ और आप मुझे अपना दमाद बना दो केशा जो चलेगे उनके लिए जखरने से क्या फायदा या तो माफी मांग या यह गांव छोड़ कर जा अरे मुझे तुझे अच्छा दमाद और कहीं नहीं मिल सकता है मुझे तुमारी जागे कोई और लीडर होगा हमें पता है हमें क्या करना है धोके बास तुझे छोड़ूंगा नहीं जहां हमारे दादाओं ने जान ली थी हम वहीं पर जबान दे रहें आज के बाद हमारे बीच कोई जगडा नहीं होगा और इस गवाह के तौर पे मैं अपनी बेटी की शादी इस तेलगुवाले से करवा रहा हूं साथ जीएंगे साथ मरेंगे साथ जीएंगे साथ मरेंगे साथ मरेंगे साथ जीएंगे साथ मरेंगे सुनो जी देखा मेरे पर करने वाले गाउं में बेजा था लैकिन इसने दो दुषमन गाउं को मिला कर एक कर दिया क्या समस्ति हो हमारी जायदाद पर कब्दा करके तो हम पर राज कर रहा था शादी हो जाने दो फिर बताता हूं देखो हम लोग एक दुसरे का राज नहीं खोल सकते, अगर हम में से किसी का भी राज खुला, तो गाँवाले उसे धक्के मार के निकाल देंगे, इस उम्र में शोभा नहीं देगा, तो जो चल रहा है, उससे कंटिन्यू रहने दो. अच्छा सुनू, वो रिवेंज मैंन की क्या कंडिशन है, किटनापिंग के बाद तो दादी पूरी तरह बदल गई है, वो कह रहे थे कि उसकी फिक्र मत करो, मैं देख लूँगी, कमाल हो गया, यार, पापा, बहुत मुश्किर हो रही है, मुहारत बदलना ही पड़ेगा, उसकी कोई जरोत नहीं, लड़की वालों ने दूला ही बदल दी, अरे क्या बखवास कर रहे हैं पापा, लड़के को मोशन होगा तो मूरत को बदलेंगे ना कि दूले को बदलेंगे समझे ना अब खेलना ही पड़ेगा अब खेलते तो चलो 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 आजा आजाओ झालो चलो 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 च